हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप फैब्रिकेशन के फील्ड में काम करते हैं तो उसमें चाहे आप एज अ NDT टेक्नीशियन काम करते हो या फिर क्यूसी इंजीनियर मतलब Quality के फील्ड में काम करते हो, तो फैब्रिकेशन में बहुत सारे टाइप के वेसल बनाए जाते हैं जिसमें जिसको हम pressure vessel ऐसा बोलते हैं। ठीक है, तो pressure vessel जो होते हैं उसमें कई सारे टाइप के pressure vessel आपको देखने को मिलते हैं। वो pressure vessel डायमेंशन के हिसाब से या फिर उसके सर्विस के हिसाब से उसका क्लासिफिकेशन होता है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हम pressure vessel जो रहता है उसके कई सारे टाइप के क्लासिफिकेशन देखने वाले हैं। ठीक है, और pressure vessel पहले के टाइम में कैसे बनाए जाते थे, जब वेल्डिंग का भी इजाफा नहीं हुआ था, मतलब वेल्डिंग भी सर्विस में नहीं था, तो वो टाइम पे भी pressure vessel कैसे बनाए जाते थे पुराने टेक्निक्स में, वो भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो भी अपने दोस्त और कलीग लोगों को शेयर करिए। तो सबसे पहले तो हम pressure vessel क्या होता है ये देख लेते हैं। तो pressure vessel किसको बोलेंगे? Pressure vessel is a container design to withstand internal और एक्सटर्नल प्रेशर। ठीक है, तो जैसे आपने प्रेशर कुकर देखा होगा वैसा ही ये pressure vessel होता है। ठीक है, तो pressure vessel जो होता है उसमें इंटरनल या एक्सटर्नल प्रेशर रहता है। ठीक है, कई बार कई लोग ऐसा बोलते हैं कि pressure vessel में खाली इंटरनल प्रेशर ही मिलेगा आपको, पर ऐसा जरूरी नहीं है, उसमें एक्सटर्नल प्रेशर के लिए भी pressure vessel बनाए जाते हैं। तो वीडियो में मैं आगे बताऊंगा कि एक्सटर्नल प्रेशर के लिए भी किस टाइप के pressure vessel यूज होते हैं। ठीक है, तो एक टाइप का जैसे आपने प्रेशर कुकर देखा होगा वैसे टाइप का ही pressure vessel होता है। Pressure vessel may have been constructed in accordance with ASME BPVC section 8, other recognized pressure vessel codes or as approved by the jurisdiction. Pressure vessel जो रहता है वो कोड के हिसाब से बनाए जाते हैं, कोड या अप्रूव स्टैंडर्ड रहता है उसके हिसाब से आप pressure vessel जो है वो बनाते हैं। तो कोड स्टैंडर्ड क्या होता है या स्पेसिफिकेशन क्या होता है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया था। ठीक है, तो वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा, उसमें कोड, स्पेसिफिकेशन, स्टैंडर्ड ये तीनों का डिफरेंस क्या है ये मैंने बताया हुआ है। तो जनरली जो pressure vessel जो बनता है वो ASME BPVC, BPVC मतलब कि boiler and pressure vessel code, उसके सेक्शन 8 जो है उसके हिसाब से बनाया जाता है, ठीक है। तो उसके अलावा भी कई सारे कोड मार्केट में अवेलेबल है, तो उसके हिसाब से pressure vessel जो है उसका कंस्ट्रक्शन होता है। और इसके अलावा अगर हम इंडिया की बात करें, ठीक है, तो इंडिया का जुरिडिक्शन है उसमें आईबीआर करके रेगुलेटरी बॉडी है। आईबीआर मतलब कि इंडियन बॉयलर रेगुलेशंस, ठीक है। तो सभी कंट्री की अलग अलग जुरिडिक्शन होता है, उसका अलग अलग लॉ होता है, तो वो लॉ जो होता है उसने जो अप्रूव किया है तो उसके हिसाब से आपका pressure vessel है उसका कंस्ट्रक्शन होता है, ठीक है। तो इंडिया का जो लॉ जो है वो आईबीआर करके जो स्टैंडर्ड है उसको प्रीफर करता है। उसके बाद These codes typically limit design basis to an external or internal operating pressure no less than 103 kilo pascal, ठीक है, या 0.103 मेगा पास्कल, ठीक है। तो आ, कोई भी मोस्ट ऑफ जो कोड है उसमें इंटरनल या एक्सटर्नल प्रेशर की आप बात करें तो इससे ज़्यादा प्रेशर है उसमें pressure vessel जो है उसका कंस्ट्रक्शन होता है, ठीक है। तो pressure vessel का मोस्ट ऑफ जो कंस्ट्रक्शन होता है इससे ज़्यादा प्रेशर के लिए जो वेसल बनता है उसको आप pressure vessel बोल सकते हो। However, some standard also includes vessel that operate at lower pressures, ठीक है। तो कोई कोई स्टैंडर्ड में इससे कम प्रेशर वाले भी pressure vessel आपको मिल सकते हैं। External pressure on a vessel can be caused by an internal vacuum or by fluid pressure between an outer jacket and vessel wall, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि pressure vessel है उसमें खाली इंटरनल प्रेशर ही हो, ठीक है। जैसे मैंने आगे बताया कि उसमें एक्सटर्नल प्रेशर भी लग सकता है, ठीक है। तो इंटरनल वैक्यूम की वजह से या फिर फ्लूइड प्रेशर जो आपका वेसल का वॉल है और बाहर की साइड जैकेट है उसके बीच में प्रेशर हो सकता है, ठीक है। तो उसका प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर है वो बोला जाएगा। जैसे कोई आपका ये वेसल है तो वेसल का ये वॉल है और उसके बाहर की साइड ऐसा जैकेट आपने लगाया है, ठीक है, ऐसा जैकेट आपने बाहर की साइड लगाया है, ठीक है। तो वेसल का ये जो वॉल है, ठीक है, उसके ऊपर ये जो वॉल है वेसल का, उसके ऊपर ये बाहर की साइड जो जैकेट है उसका प्रेशर लगेगा, तो इसको एक्सटर्नल प्रेशर बोला जाता है। इसके बाद vessel subject to an external pressure are usually inspected in the same manner as those subjected to internal pressure, ठीक है। तो इसका Inspection जो रहता है चाहे वो इंटरनल प्रेशर का हो या एक्सटर्नल pressure vessel हो, दोनों के लिए Inspection जो है वो सेम रहेगा।
अभी pressure vessel जो है वो कौन कौन से टाइप से टाइप के हो सकते हैं, जैसे कि column, towers, drums, reactors, heat exchangers, condenser, air coolers, bullets, spheres and accumulator are common types of industry pressure vessel. ठीक है, तो ये लगभग मैंने यहाँ पे सारे इंक्लूड कर दिए हैं। तो इस टाइप से अलग अलग टाइप के pressure vessel आपको इंडस्ट्री में देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आपके ये कॉलम टाइप का pressure vessel है। ठीक है, ये एक्चुअली में ये कॉलम जो है वो वर्टिकल लगेगा, ये अभी ओरिजेंटल है, पर ये जब भी इंडस्ट्री में लगेगा सर्विस में तो ये वर्टिकल में लगेगा। ठीक है, इसके अलावा ये भी कॉलम टाइप का pressure vessel है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्फीयर टाइप का pressure vessel है, ये राइट साइड में है वो। ठीक है, ये स्फीयर टाइप का है और ये आपका हीट एक्सचेंजर है। ठीक है, जिसको आप कंडेंसर भी बोल सकते हो। ठीक है, और ये ये भी स्फीयर टाइप का pressure vessel है। उसके बाद pressure vessel are design in various shape. तो शेप के हिसाब से भी अलग अलग टाइप के pressure vessel आपको मिलेंगे। They may be cylindrical with flat, conical, toriconical, torispherical, semi ellipsoidal और हेमिस्फेरिकल हेड्स। ठीक है, तो सिलिंड्रिकल pressure vessel जो होते हैं उसके हेड्स यहाँ पे दिए हुए हैं। ठीक है, हेड्स मतलब कि उसमें जो डिशन रहता है उसके अलग अलग शेप हो सकते हैं। जैसे ये आपका pressure vessel है, ये आपका डिश एंड है दोनों साइड। ठीक है, तो इसको हेड्स भी बोला जाता है या आप इसको डिश एंड ऐसा भी बोल सकते हैं। तो डिश एंड के ये अलग अलग शेप हो सकते हैं। उसके अलावा स्फेरिकल, स्फेरोइडल बॉक्स, ठीक है, तो ये pressure vessel के फाइनल शेप है विथ फ्लैट रेक्टेंगुलर और square plate heads such as those use for the header of air cool exchanger. ठीक है, तो स्क्वायर प्लेट टाइप के भी हेड हो सकते हैं, मतलब ये जो डिशन जो है आपका ये एकदम फ्लैट भी हो सकता है। तो ये कई सारे टाइप के pressure vessel के शेप आपको देखने को मिल सकते हैं।
इसके बाद cylindrical vessel including exchanger and condenser may be either vertical or horizontal and may be supported by steel column. ठीक है, तो ये जो सिलिंड्रिकल वेसल है वो आपके वर्टिकल शेप में भी मिलेंगे या हॉरिजॉन्टल शेप में भी आपको मिल सकते हैं। सिलिंड्रिकल प्लेट स्कर्ट और plate lugs attach to the shell. ठीक है, तो ये जो वर्टिकल शेप, वर्टिकल रहते हैं तो इसको स्टील कॉलम जो रहते हैं उसको सपोर्ट दिया जा सकता है। ठीक है, तो सपोर्ट के लिए अलग से स्कर्ट लगाए जाते हैं। ठीक है, और लग भी रहते हैं इसके लिए। तो प्लेट से जो लग बनाए जाते हैं वो ट्रांसफर करने के लिए वेसल जो है उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए हुक टाइप का एक अरेंज, सॉरी लग टाइप का अरेंजमेंट रहता है। तो लग है उसमें हुक को आप फंसाते हो और उसको एक जगह से दूसरी जगह आप ले जा सकते हो। Spherical vessel are usually supported by steel column attach to the shell और बाय स्कर्ट। ठीक है, तो ये भी आपके स्फेरिकल वेसल है तो उसमें स्कर्ट लगाए गए होते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये स्फेरिकल वेसल है, ये जो है यहाँ पे अलग-अलग स्कर्ट दिए गए हैं नीचे की साइड, ये देख सकते हैं, बराबर, ये आपके सपोर्ट है। उसके बाद spheroidal vessel are partially और completely supported by resting on the ground. ठीक है, तो कई सारे टाइप के वेसल ऐसे मिलेंगे जिसमें ग्राउंड सपोर्ट रहता है, मतलब कि कोई अलग से सपोर्ट नहीं रहता है, सीधा ही ग्राउंड पे वो रेस्ट, रेस्ट रहते हैं। Jacketed vessel are those built with a casing और outer shell that forms a space between itself and the main shell. बराबर, तो जैकेटेड वेसल की मैंने आगे बात की कि आपका मेन शेल है उसके ऊपर जैकेट रहता है। ठीक है, तो जिसके बीच में आपका स्पेस रहेगा। ठीक है, इसके लिए इसमें वेसल जो है उसमें आउटर स्ट्रेस भी लगेगा, बराबर, मतलब आउटर लोड भी लगेगा, और इस टाइप का वेसल भी आपको इंडस्ट्री में देखने को मिल सकता है। जैसे ये जैकेटेड वेसल है, ठीक है, तो मेन शेल है उसके ऊपर ये जैकेट लगाया गया है। ठीक है, तो prior to development of welding riveting was the most common method of construction. ठीक है, तो वेल्डिंग जब का जब डेवलपमेंट नहीं हुआ था, मतलब कि इंडस्ट्री में ज्यादा वेल्डिंग नहीं होता था, तो वो टाइम पे pressure vessel बनाने के लिए रिवेट का यूज होता था, बराबर, रिवेट का यूज ज्यादा होता था। Seams were either lap और रिवेटेड, बराबर, तो दो शेल को कंबाइन करने के लिए, जोड़ने के लिए लैप जॉइंट या रिवेट जॉइंट का यूज किया जाता था।
और butt with butt straps and then riveted. ठीक है, तो बट स्ट्रेप का यूज करके उसको बट किया जाता था और उसके बाद रिवेट मार के जोड़ देते थे। To prevent leakage the edges of the seams and rivet heads were caulked. बराबर, तो ये कॉक प्रोसेस जो है वो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो एजिस जो रहते हैं शेल के, बराबर, वहां पे रिवेट हेड लगा के कॉकिंग किया जाता था। At high temperatures it was difficult to keep this caulk tight. बराबर, तो कॉकिंग जो प्रोसेस है, बराबर, उसमें आपका जो हाई टेम्परेचर रहेगा तो कॉकिंग जो रहता है वो पिघल जाता था उधर, बराबर लीक टाइट जो है वो नहीं रहता था। तो वो टाइम पे उसके बाद after the technique of welding was developed, a light bead of weld was applied to the caulking edges. ठीक है, तो कॉकिंग एजिस जो रहते हैं वहां पे थोड़ा सा वो लोग वेल्डिंग कर देते थे। जब भी वेल्डिंग का इन्वेंशन हुआ उसके बाद कॉकिंग जो करते थे उसके जो एज रहता था वहां पे ये लोग वेल्डिंग कर देते थे। Although some vessel of this type can still be found in older refineries. ठीक है, तो ये कॉकिंग प्रोसेस वाली जो वेसल है वो आपको ओल्ड रिफाइनरी होगी, बहुत पुरानी, उसमें मिल जाएंगे। This method of construction is seldom used today. ठीक है, तो ये अभी के इंडस्ट्री में अभी ये ज्यादातर यूज नहीं होती है, क्योंकि हम जो वेसल बनाते हैं वो मोस्ट ऑफली वेल्डिंग से ही बनाते हैं, इसलिए ये कॉकिंग प्रोसेस है वो अभी यूज नहीं होती है। Today several different method are used to construct pressure vessel. Most pressure vessel and are constructed with welded joint. ठीक है, तो अभी जो pressure vessel जो मोस्ट ऑफ यूज होते हैं उसमें हम वेल्डिंग जॉइंट का ज्यादातर यूज करते हैं। तो देखिए कोकिंग प्रोसेस जो है ये देखिए यहाँ पे ये आपका शेल है, मेन शेल जो आप बोलते हैं वो, ठीक है, और ये आपका दूसरा शेल है। इन दोनों को जोड़ने के लिए यहाँ पे इस टाइप का डिजाइन बनाया जाता था मेन शेल में, ठीक है, और यहाँ पे बीच में कॉकिंग किया जाता है, एक लिक्विड भर के ये जो गैप है इसको सील किया जाता था, ठीक है। ये प्रोसेस जो उसको कॉकिंग बोलते हैं। यहाँ पे टॉप व्यू है, इसमें ये जो ब्लैक कलर से जो दिख रहा है यहाँ पे लिक्विड है वो प्लेस किया जाता है और ये सील टाइट कर देता है, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है वो पहले के टाइम में ऐसे करके pressure vessel बनाए जाते थे।
तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। Pressure vessel अभी के टाइम में तो वेल्डिंग जॉइंट से ही बनाए जाते हैं, पर पहले के टाइम में ये कॉकिंग प्रोसेस भी यूज होती थी। Okay, thank you.